हिंदी में यूपीएससी की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।
नमस्कार, क्विक न्यूज कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है मनीष श्रीवास्तव और हम बात करेंगे गंगा डॉल्फिन के बारे में। Uttar Pradesh ने हाल ही में कहा कि गंगा नदी के पानी की गुणवत्ता में सुधार हुआ है, जिसके बाद से डॉल्फिन ने गंगा नदी में वापस आना शुरू कर दिया है। सरकार ने कहा कि गंगा नदी की पानी की गुणवत्ता में ये सुधार Namami Gange कार्यक्रम के बाद से हुआ है। भारत सरकार की इस महत्वाकांक्षी परियोजना Namami Gange की शुरुआत 2014 में की गई थी। इसका उद्देश्य एकीकृत दृष्टिकोण द्वारा गंगा नदी से प्रदूषण को समाप्त कर इसे फिर से जीवंत करना था। प्रदेश सरकार ने कहा कि 2014 से शुरू हुए इस कार्यक्रम के तहत राज्य ने 23 परियोजनाओं को पूरा किया। इसमें राज्य में 460 से अधिक सीवेज को गंगा नदी में गिरने से सफलतापूर्वक रोका गया है। राज्य सरकार के इन प्रयासों से गंगा नदी के प्रदूषण को कम करने में सफलता मिली है। हाल ही में डॉल्फिन को नरोरा, कानपुर, वाराणसी आदि जगहों में प्रजनन करते भी देखा गया है, जिससे आने वाले दिनों में उनकी संख्या में और वृद्धि होने की संभावना है। हाल ही में किए गए एक सर्वेक्षण में पाया गया कि गंगा नदी में घुलित ऑक्सीजन, डिसॉल्व ऑक्सीजन, जैव रासायनिक मांग, बीओडी, फेकल कॉलीफॉर्म और पीएच, पानी कितना अम्लीय था आदि मापदंडों में बहुत सुधार हुआ है। घुलित ऑक्सीजन ऑक्सीजन की वह मात्रा है जो जल में घुली हुई होती है और जलीय जीवों द्वारा श्वसन क्रिया हेतु उपयोग की जाती है। वर्तमान में Uttar Pradesh में डॉल्फिन की आबादी लगभग 600 के आसपास दर्ज की गई है। गंगा डॉल्फिन का वैज्ञानिक नाम प्लेनेस्टा गैंगेटिका है। इसे गंगा SUSU भी कहा जाता है। केवल मीठे पानी में रहने वाली गंगा डॉल्फिन भारत के साथ साथ नेपाल और बांग्लादेश में भी पाई जाती है। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में संकटग्रस्त की श्रेणी में आने वाली गंगा डॉल्फिन को वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 के तहत भी संरक्षण प्राप्त। इसे वर्ष 2009 में भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय जलीय जीव के रूप में मान्यता दी गई।